हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि और स्टडी ग्लो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है तब से उसने जो बैक्टीरिया हैं, वायरस हैं, उसमें अलग-अलग टाइप के म्यूटेशन करना शुरू कर दिया है। वहीं पे एक बैक्टीरिया है जो अमेरिका में ज़्यादातर पाया जाता है, जो अमेरिका के समुद्र हैं, खाड़ी हैं, वहाँ के आसपास पाया जाता है। और वह अब क्या कर रहा है, अपने पैर पसार रहा है। पैर कहाँ पसार रहा है? पैर समुद्र के तट पे पसार रहा है। पहले यह समुद्र के बीच में हुआ करता था, लेकिन जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है वैसे वैसे इस जो ये जो बैक्टीरिया है इसका जो ग्रोथ रेट है वो बढ़ रहा है, साथ में इसमें म्यूटेशन भी बहुत तेज़ी से हो रहे हैं। और तीसरी चीज़, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होता जा रहा है। ये बैक्टीरिया आप देख रहे हैं, इसको यहाँ तक कि ये भी कहा जाने लगा है कि ये मांस खाने वाला बैक्टीरिया है। यहाँ तक कि इसको ये भी कहा जाता है कि ये जब शरीर के अंदर जाता है तो इंसान की ये मांस खा जाता है, एक तरीके से मांसाहारी बैक्टीरिया है। इसका जो नाम है, इसका जो ओरिजिनल नेम है, इसका नाम क्या है? विब्रियन फल्निकस, ठीक है। तो ये इसका नाम है। ये एक तरीके से क्या है दोस्तों, माइक्रोब्स में आता है, ठीक है। मतलब बैक्टीरिया, देखिए माइक्रोब्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। जैसे बैक्टीरिया हुआ, ठीक है, यहाँ पे बैक्टीरिया हुआ, आर्चिया हुआ, ठीक है। तो ये का, काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं। तो उसी बैक्टीरिया के अंतर्गत क्या होता है, ये आता है। और माइक्रोब्स को हम बहुत आसानी से देख सकते हैं, मतलब उसको देखने के लिए हमें दूरबीन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो इन्हीं को, इन्हीं ऑर्गेनिज्म को क्या बोला जाता है, माइक्रोब्स बोला जाता है। तो यहाँ पे ये जो बैक्टीरिया है, आखिर इसमें समस्या क्या है? समस्या यह है कि दोस्तों कि समुद्र के तट के पास अब लोग जाते हैं, चाहे अमेरिका हुआ चाहे कहीं भी हुआ। अब ये जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ये लगातार समुद्र के आसपास पहुंच रहे हैं। तो वहाँ पे जब लोग आते हैं घूमने के लिए, सैलानी आते हैं, तो वहाँ पे क्या है, जब समुद्र के अंदर जाते हैं तो उसी दौरान ये क्या होता है, उनको इन्फेक्ट कर देते हैं। और इन्फेक्ट होने के बाद, ठीक है, दो में से एक लोगों की आराम से इसमें मौत हो जाती है। इतना ज़्यादा खतरनाक है ये। पहले इतने खतरनाक नहीं हुआ करते थे, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा घातक रूप इन्होंने ले लिया है। दूसरा कि यही, ये वही, मतलब ये बैक्टीरिया वही है जो we cholera, ठीक है, इन सब का एजेंट होता है, ठीक। तो ये भी इसका बहुत बड़ा रोल है। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हुआ ये कि जब वैज्ञानिक शोध कर रहे थे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ग्राफ में, ये है मैक्सिको की खाड़ी। ये किससे जुड़ा हुआ है, यहाँ पे United State of the America से यहाँ पे लगा हुआ है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे अमेरिकन लोग आते होंगे। अब यहाँ पे क्या था कि पहले ये यहाँ पे तट पे नहीं हुआ करते थे, लेकिन जैसे जैसे हीट बढ़ रही है Environment की, मैंने आपको बताया, तो ये यहाँ पे आने लगे हैं। अब हुआ क्या कि पहले तो लोग इन्फेक्ट नहीं होते थे, लेकिन जब मेडिकल जो जब हॉस्पिटल में कोई जाता था तो वहाँ से जब रिपोर्टिंग होने लगी, रिपोर्ट आने लगा, तो वहाँ के जो साइंटिस्ट उन्होंने देखा कि हर दिन लगभग यहाँ पे दस लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं और जिसमें से चार, चार लोग, पांच लोग इसमें मर जा रहे हैं। ये देख के वैज्ञानिक बहुत हैरान हुए। हैरान क्यों हुए? क्योंकि जाहिर सी बात है लोग तो यहाँ पे आएंगे ही जाएंगे, उन्हें तो पता है नहीं। और ऐसा बैक्टीरिया जिसमें मोर्टेलिटी रेट पचास परसेंट हो, तो आप समझिए तो इबोला वायरस की ही तरह है, मतलब इसमें सीधी मौत। तो इसी वजह से वैज्ञानिक इसमें ज़्यादा और हैरान हुए। और जब इन्होंने फ्लोरिडा के तट पे देखा तो वहाँ पे भी यही चीज़ दिखी, मतलब मैक्सिको भी यही दिखा, फ्लोरिडा पे यही दिखा। तो उन्होंने देखा कि जो समुद्र तट है हर जगह लगभग यही हाल है। तो उन्होंने जब और आंकड़ा निकाला तो उन्होंने बताया कि अभी जो ये दस हैं, आने वाले तीस साल में हर समुद्री तट पे उसके आसपास पे जब भी लोग जाएंगे तो लगभग अस्सी लोगों की वहाँ पे मौत हो जाएगी या अस्सी लोग इन्फेक्टेड हो जाएंगे। और उन्होंने ये बताया कि यह सदी खत, मतलब ख़त्म होते होते क्या होगा कि जब इक्कीस सौ ख़त्म होगा तो दो सौ लोग हर दिन क्या होंगे, संक्रमित होंगे। और उसके साथ साथ जो इसका मोर्टेलिटी रेट है वो भी बढ़ता जाएगा। जैसे जैसे हीट बढ़ रहा है वैसे वैसे ही खतरनाक होंगे। अगर टेम्परेचर घटेगा तो ये धीरे धीरे क्या होंगे, इनकी जो जो जिनकी पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी और समुद्र तट से ये दूर जाते जाएंगे। ये उन्होंने रिसर्च में पाया। यहाँ पे जैसा मैंने मैं आपको बता दूं कि जो US Centre for the Disease Control and Prevention है, ठीक है, जो इस, जिसको सीडीएस भी कहते हैं, तो उन्होंने ही बताया है कि दो में से एक लोगों की मौत यहाँ पे होना तय है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि ये क्या होते हैं, जो समुद्री फूड होते हैं उसके अंदर भी ये होते हैं। अब जब कोई इंसान इसको खाता है, पहले तो इन्फेक्शन नहीं हो रहा था, लेकिन अब ये इन्फेक्शन इसलिए बढ़ गए हैं, जब इंसान कोई खा रहा है तो मान लीजिए उन्होंने क्या किया, समुद्री जीव खाया, अब वो क्या है, कच्चा है, अधपका है, पूरी तरीके से सही नहीं है, तो क्या होता है उस दौरान कि हमारी बॉडी के अंदर चले जाते हैं और एक इन्फेक्शन पैदा करते हैं। उन इन, उस इन्फेक्शन नाम क्या है, न्यूरोटाइजिंग फैसिटीज, जिसमें मोर्टेलिटी रेट कितनी है, बत्तीस परसेंट है, लगभग उतना ही है। लेकिन अब ये सवाल उठता है कि आखिर ये सी फूड के अंदर कैसे आते हैं, जबकि सी फूड तो हम ढंग से खाते हैं। देखिए सी फूड में क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे सीपी देख रहे हैं, ठीक है, ये सीप देख रहे हैं, तो कभी-कभी जब लोग इनको खाते हैं तो इनको बिना पकाए खाते हैं, इनको वैसे ही खा जाते हैं। आपने मूवीज़ में भी देखा होगा, हालांकि मैं तो मैं तो खाता नहीं हूँ, मैं वेजिटेरियन हूँ, लेकिन जो खाते होंगे तो इसमें क्या होता है कि ये बैक्टीरिया इसके अंदर होता है। अब जब ये इसको खा रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं, और अगर उनके बॉडी, जैसे बॉडी के अंदर क्या है कि कुछ ऐसे मान लीजिए चोटें हैं, कुछ ऐसे मान लीजिए कुछ प्रॉब्लम है उनके बॉडी के अंदर, तो ये इन्फेक्शन उनको हो रहा है। हालांकि उनको ये इन्फेक्शन नहीं होता है, जैसे जिनके लीवर में प्रॉब्लम नहीं है, कुछ ऐसा कुछ नहीं है, उनको नहीं होता। लेकिन अगर आपके शरीर के अंदर कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं तो ये जब जाएंगे तो उसी के दौरान वो बैक्टीरिया भी जाएगा और इन्फेक्शन होगा, और इन्फेक्शन होने के बाद इसमें मरना तय है। मैं आपको ये भी बता दूं कि इसका कोई इलाज नहीं है, इसका कोई अभी तक कोई वैक्सीन नहीं खोजा गया है, कुछ ऐसा इसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन आखिर ये हो क्यों रहा है, ये तो हमने समझा। देखिए ये हो इसलिए रहा है, मैं आपको बता दूं कि जो ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं लगातार वो बढ़ रहे हैं, लगातार वो बढ़ रहे हैं। अब होता क्या है कि यहाँ पे हमारा क्या होता है, ओजोन लेयर होता है। अब ये ग्रीन हाउस गैस यहाँ पे जाते हैं, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस क्या होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हुआ, सीएफसी हुआ, ये सब गैसेस जो होते हैं ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं। अब ये यहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है, हमारे ओजोन लेयर से टकराते हैं, इनको तोड़ते हैं और ऐसा रिएक्शन पैदा करते हैं, ऐसा रिएक्शन पैदा करते हैं कि जो हीट अंदर आ जाती है, ठीक है, जैसे जो लाइट अंदर आई हमारे इसके अंदर, अब क्या होगा, ये लाइट वापस जा नहीं पाएंगी। जब ये लाइट वापस जा नहीं पाएंगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कार्बन, जो कार्बन होता है, ठीक है, ये हीट को रोकता है, तो जब लाइट जा नहीं पाती तो हमारे यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ रहा है, और उसी टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो हमारे बैक्टीरिया हैं, ठीक है, वो लगातार एक्टिव हो रहे हैं, लगातार वो खतरनाक हो रहे हैं। तो वैज्ञानिकों ने यह भी कहा कि अगर ये ऐसे बढ़ता रहा तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, और सबसे बड़ी चीज़ है कि समुद्र के पानी में भी ये, पानी में ये बढ़ रहा है, ये इसीलिए खतरनाक है क्योंकि वहाँ तो लोगों को जाना ही है, वहाँ से तो काम करना ही है, तो कहाँ से लोग बच पाएंगे। और सी फूड के अंदर भी पाया जाने लगा है, इसीलिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है, जिसकी कोई सीमा नहीं है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम यही कर सकते हैं कि हम ढेर सारा पेड़ लगा सकते हैं ताकि ग्लोबल वार्मिंग हम रोक सकें, क्योंकि आप देखेंगे जब से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है हर जगह प्रॉब्लम आ रही है, बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा तेज़ी से आ रहे हैं, कोरोना वायरस है, बहुत सारे बैक्टीरिया, बैक्टीरिया आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा वायरस आ रहे हैं। तो जितना ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग पे कंट्रोल किया जाएगा उतना ही ज़्यादा जो हमारे समुद्र हैं वो सेफ हो पाए, हो, हो पाएंगे। नहीं तो हमारे समुद्र के बीच में भी सारी चीज़ें बैक्टीरिया फैले रहेंगे और लोगों का आना जाना मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर ये आपको अच्छा लगा हो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.